नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel study with Sushil Kumar में। तो देखिए, जो मैंने अपने पहले वीडियो में बताया था कि SSC में GD की वैकेंसी आने वाली है, तो देखिए ये जो नोटिफिकेशन है मैं तभी डाल रहा हूँ जब इसका पूरा नोटिफिकेशन मेरे पास आ गया है। तो मैं इस तरह की भर्ती डालता रहता हूँ और आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन देखने के लिए या कोई जीके संबंधी में वीडियो भी डालता रहता हूँ, सोल्व पेपर भी डालता रहता हूँ। ऐसी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी जो है शेयर करें अगर पसंद आए तो। आप देखिए कि हम इसमें वीडियो में देखते हैं कि इसकी जो है ऑनलाइन डेट कब है। तो आप देखिए, ये जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि constable GD in central arm police force CAPFS NIA SSF and rifleman GD in Assam rifle examination 2023 के अंतर्गत ये भर्ती आई है, जिसकी ऑनलाइन डेट जो है वो 24/11/2023 से प्रारंभ होती है और इसकी अंतिम तिथि 28/12/2023 है। यानी कि आपके पास एक महीने से भी ऊपर का समय है जो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें जो आप फीस जमा करेंगे वो भी 28/12/2023 तक ही है और इसका जो एग्ज़ाम है वो अभी दे रखा है कि एग्ज़ाम फरवरी 2024 में इसका होगा। तो आप देखिए, इसमें सब कुछ दे रखा है कि इसका जो एग्ज़ाम है वो कंप्यूटर बेस पर होगा, यानी कि आपका जो है कंप्यूटर बेस पर एग्जामिनेशन होगा और एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे जिसमें माइनस मार्किंग भी होगी। ये सारी डिटेल नोटिफिकेशन में दे रखी है। आप देख देखते हैं इसमें आगे की जो है क्वालिफिकेशंस क्या क्या हैं। आप देखिए कि ये वही नॉर्मल वो हैं, लेकिन आप जब इसमें अप्लाई करें तो इस नोटिफिकेशन को पहले डाउनलोड कर लें, ये जो स्क्रीन पर वेबसाइट है उसमें देखकर, और इसको जो है पहले अच्छी तरह से पढ़ लें, उसके बाद ही आप ऑनलाइन जो है करें इसमें, ठीक है। और, और इसमें जो अप्लाई करने का माध्यम सिर्फ ऑनलाइन ही है, इसके अलावा जो है आप किसी भी और माध्यम से नहीं भर सकते। तो आप देखिए, पे स्केल तो सब में दिया हुआ होता है, पे स्केल की बात बाद में देखते हैं, पहले हम देखते हैं पोस्ट है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं बीएसएफ में एससी की छत्तीस सौ पोस्ट है, एसटी की दो हज़ार पंद्रह पोस्ट है, ओबीसी की चार हज़ार पचास है, एबीएस की सत्रह सौ पचासी और जनरल की तेरह हज़ार तीन सौ छप्पन पोस्टें हैं, चौबीस यानी कि टोटल हुई चौबीस हज़ार आठ सौ छः पोस्टें बीएसएफ में ओनली। सीआईएसएफ में देखिए आप कितनी पोस्टें हैं, क्योंकि मैं इस तरह से डिटेलाइज बताऊंगा तो बहुत सारा जो है समय हो जाएगा और वीडियो लंबा भी हो जाएगा। आप स्क्रीन पर देखते रहिए। फीमेल की पोस्टें अलग हैं और आपका जो है एनआईए की पोस्टें अलग है, जिसमें एससी की पैंतालीस, एसटी की उन्नीस और ओबीसी की चौंतीस और ईबीएस के उनतीस और जनरल के अट्ठानवे, यानी टोटल दो सौ पच्चीस पदों पर जो है एनआईए की पोस्टें हैं। तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप जो है इनको डिटेलाइज एकदम देख सकते हैं। और आगे हम देखते हैं कि ये रहा the vacancy are tentative. इसके अलावा हम ये जो है ये अलग बातें दी हुई हैं, हम देखते हैं कि इसको भरने के लिए आप जो है सिर्फ भारत के नागरिक होने चाहिए। आप किसी भी स्टेट के हैं, ऑल इंडिया में आप कहीं से भी इसको भर सकते हैं। और एज लिमिट अगर हम देखें तो आपको अट्ठारह से तेईस वर्ष की उम्र जो है होनी चाहिए।
और अगर जो रिजर्वेशन जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उन्हें दे रखा है कि three years in upper age, अगर आपको है तो तीन साल का और इसमें however after relaxation of three years ये दे रखा है। और अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग हैं यानी एस सी एस टी से, तो आपको पाँच वर्ष का रिलैक्सेशन जो है परमिसिबल बिनोने अपर एज लिमिट है ना। तो एस सी एस टी तो आपको पाँच साल की छूट, ओ बी सी की तीन वर्ष की, ई एक्स सर्विस मैन उनके लिए तीन वर्ष, तो इस तरह से दिया हुआ है आपको वर्ष यानी कि एज में भी छूट दी जाएगी। और अगर हम देखें इसके अंतर्गत, ये तो डी ओ बी से संबंधित हुआ आप, और नीचे अगर हम आकर देखें इसके अंतर्गत तो ये दिया हुआ explanation and E ex service man means a person, यानी कि इसमें दिया हुआ कोई ई एक्स सर्विस मैन है और वो फील करना चाहता है, उसके लिए ये नोट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इनको पहले सही से पढ़ें उसके बाद अप्लाई करें, ठीक है। और आगे हम देखते हैं सबके लिए जो क्वालिफिकेशन होगी, जैसे process of certificate and format of certificates. तो देखिए ये सब एस सी एस टी जो है, जो रिजर्वेशन है उनके लिए जो है ये सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं और इनको सबसे पहले मा-, मांगा गया है, ठीक है। अब हम देखते हैं S C S T O B C के जो सर्टिफिकेट है उनके बाद में देखते हैं हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन। जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में दिया हुआ है कि आपने टेंथ कर रखा हो किसी भी बोर्ड से, मैट्रिकुलेशन और tenth class examination from recognise board और यूनिवर्सिटी, कहीं से भी आपने टेंथ किया हुआ हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Candidate who have not acquired the essential educational qualification as on the stipulated date will not eligible and need not apply. यानी कि ऐसे व्यक्ति जिन्होंने इस नोटिफिकेशन के आने तक अपनी क्वालिफिकेशन पूरी नहीं की है वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, जिनकी आधी अधूरी रह गई है, जैसे अप्लाइड में भर देते हैं हम लोग, तो ऐसे इसमें हम फिल नहीं कर सकते हैं। तो आप देखिए अब आगे देखते हैं हम, अगर किसी व्यक्ति ने एनसीसी या एनएसएस का कर रखा है, इसमें एनएसएस तो नहीं दे रहा है लेकिन एनसीसी के बारे में दिया हुआ है, यदि आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है तो आपको पाँच percent of the maximum marks यानी पाँच परसेंट के मैक्सिमम मार्क्स दिए जाएंगे एग्जामिनेशन में। और अगर आपके पास बी सर्टिफिकेट है तो तीन परसेंट और ए सर्टिफिकेट है तो आपको दो परसेंट मैक्सिमम मार्क्स दिए जाएंगे एनसीसी के, अगर आपने कर रखा है तो। तो जिन्होंने एनसीसी कर रखा है वो ये जो है सर्टिफिकेट अवश्य लगाएं और इसको ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो है वो दिखाना होगा वेरिफिकेशन के समय, ठीक है। तो आप आगे देखिए, अगर हम इसको देखें तो हम देखते हैं कि फ़ीस के लिए एप्लीकेशन फ़ीस दी हुई है। तो देखिए एग्जामिनेशन की जो फॉर्म फॉर्मेट की जो फ़ीस है वो है हंड्रेड रुपये, यानी सौ रुपये है आपकी। और एस सी एस टी और ई एस एम यानी ई एक्स सर्विस मैन जो होते हैं उनके लिए रिजर्वेशन है, है ना। तो पेमेंट ऑफ फीस, कुछ फीस में रिजर्वेशन आरक्षित वर्ग के हैं उनके लिए आरक्षित फीस आरक्षित की गई है, ठीक है। आप जो है अगर किसी से भरते हैं तो इनमें दे भी रखा है कि इसके माध्यम से आपकी फ़ीस स्वीकार की जाएगी।
और आगे देखें हम सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, आप सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन देख सकते हैं। यदि आप बिहार उत्तर प्रदेश रीजन के रहने वाले हैं तो ये आपके सेंटर है, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के रहने वाले हैं तो आपके लिए यह सेंटर जो स्क्रीन पर दिए हुए हैं। देखिए आप देखते रहिए अपने, क्योंकि इस तरह मैं पढ़कर सुनाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम एवं वेस्ट बंगाल के जो है कोलकाता रेनकर इस तरह के दिए हुए हैं। और कर्नाटका, केरला रीजन या फिर आपका लक्षद्वीप, कर्नाटका और केरला के हैं तो आपके लिए ये सेंटर होंगे। और ये देखिए अपने अपने राज्य के जो भी आप जहाँ से भरना चाहेंगे उस उस राज्य के अलग अलग से सेंटर दिए हुए हैं। ये तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे उसमें भी आपको शो हो जाएंगे, ठीक है। तो अब हम इससे नीचे चलकर देखते हैं कि आगे हमें इस नोटिफिकेशन में क्या मिलता है। इसमें जो है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, तो भाइयों मैंने पहले ही बता दिया है कि इसमें जो एग्जाम होगा वो कंप्यूटर बेस्ड पर होगा और इसमें 80 क्वेश्चन जो है आपको जो है पुटिंग किए जाएंगे और दो मार्क्स का इसमें दिया carrying two marks each with a with the following composition, यानी कि दो मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। तो जिसके अंतर्गत आपसे जो रीजनिंग या इंटेलिजेंट पूछा जाएगा, इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग, या फिर जो है दूसरा जो उसमें पार्ट्स होगा पेपर में, दूसरा पार्ट्स कह सकते हैं उसको, वो जनरल नॉलेज का होगा, तीसरा मैथ का और चौथा होगा आपका हिंदी और इंग्लिश का, जिसमें बीस बीस क्वेश्चन होंगे, चालीस चालीस मार्क्स के होंगे, आपको साठ मिनट दिए जाएंगे, ठीक है। ये आपका पेपर होगा। उसके बाद आपका जो फिजिकल विजिकल सभी इसमें दिए हुए हैं, किस तरह से आपका फिजिकल होगा, कितनी हाइट मांगी है और कितनी दौड़ मांगी है, कितना चेस्ट है, ये सब कुछ इसमें दिया हुआ है। जैसे कि आप इसमें आ जाइए कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी पेट के लिए आपको जो है देखिए जो मेल व्यक्ति होंगे, जो व्यक्ति होंगे उनके लिए पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में निकालनी होगी, ठीक है। और जो फीमेल है उनके लिए एक पॉइंट छः किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में निकालनी होगी। For candidate other than those belonging to Ladakh region, जो लद्दाख रीजन को छोड़कर अन्यों में करते हैं, और जो लद्दाख रीजन में है उनके लिए एक पॉइंट छः किलोमीटर साढ़े छः मिनट में निकालनी है और आठ सौ मीटर जो है महिलाओं को चार मिनट में जो है दौड़ दे रखी है। ये आपका दौड़ का फॉर्मेट है। और अगर आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट देखें तो इसमें आपकी हाइट होगी, जो मेल होंगे उनके लिए एक सत्तर सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सत्तावन सेंटीमीटर होगी, लेकिन इसमें कुछ छूट दे रखी है देखिए स्टेट्स के हिसाब से।
All candidate belong as scheduled tribes, यानी कि एस टी कास्ट से मेल के लिए एक बासठ पॉइंट पाँच, फीमेल एक पचास पॉइंट जीरो। तो इस तरह से ये हाइट दे रखी है, जिसमें जो है पूर्वोत्तर स्टेट के लिए अलग अलग हाइट्स हैं जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। Chest, male candidate should have following standard of chest measurement. जो मेल हैं उनके लिए जो है 80 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए और इसमें 5 सेंटीमीटर का फुलाव यानी कि एक्सपेंशन उसमें होना चाहिए। रिलैक्सेबल अगर इसमें छूट देगा तो एसटी के लिए छिहत्तर, फुलाव तो सब में पाँच का होना चाहिए। और ये जो स्टेट्स कुछ दे रखे हैं उनके लिए भी कुछ छूट दी हुई है।
Chest measurement for female candidate will not be taken, even it will be ascertained that we chest be developed. ठीक है, तो फीमेल के लिए ये ऑप्शन नहीं है, chest measurement not for females. Weight proportionate to height and age as the per medical standard. तो ये दिया हुआ आपके मेडिकल्स के बारे में। आइए हम देखते हैं medical examination. Candidate will be shortly to detail medical examination DME from a pool of candidates who have quality PET PhD। तो ये आपका दिया हुआ है और इसमें कुछ आपके जो हैं डॉक्यूमेंट्स भी दे रखे हैं कि आपको उनका जो है फॉर्मेट किस आधार पर होना चाहिए। तो देखिए जब आप ऑनलाइन करेंगे तो उसके लिए डीओबी के लिए जो है ये डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए। इनमें से कोई एक होना चाहिए, जैसे आधार कार्ड हुआ, print out of e Aadhaar card, voter ID, driving licence, PAN card, passport, ID card issue by university college school, employer ID card जो गवर्नमेंट द्वारा इश्यू होना चाहिए, e ex service man discharge book, इस तरह की कोई भी बुक्स होनी चाहिए। तो देखिए आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं और थोड़ी मेहनत करें तो आपको जो है इसमें नौकरी मिल सकती है। बहुत बड़े पदों पर जो निकली हुई भर्ती है, जो इन ग्रुप में B S F, C I S F, C R P F, S S B, I T B P, Assam rifle, S S F, N I A, इन सब में जो है ये निकली हुई भर्ती हैं। तो आप इसमें जो है फिल करें फॉर्म और जो इसके भरने के इच्छुक और योग्य हैं वो इस जो नोटिफिकेशन है इसको डाउनलोड करें, इसको पूरा अच्छी तरह से पढ़ लें, उसके बाद अप्लाई करें। और मुझे आशा रहेगी कि और मुझे खुशी होगी कि आपको जो है जो है इसमें नौकरी मिले और मैं आपके उज्जवल भविष्य के लिए कामना करता हूँ। और इसमें जो है एक बात और ध्यान रखें, जो एग्जामिनेशन है उसमें माइनस मार्किंग रहेगी। तो जब आप नोटिफिकेशन आप जब डाउनलोड करेंगे और जब आप देखेंगे तब इसमें जो है हर प्रकार के जो है आपको जानकारी मिल जाएगी। आप सभी दोस्तों, भाइयों, बंधुओं को मेरा नमस्कार, धन्यवाद।